डोस्तों चिन्नाई सूपर किंग के तरब से एक कमाल की ख़वर निकल कर आ रही है जो कि दोस्तों चिन्नाई सूपर किंग के कैप्टन सी को लेकर है जहांपर महिंदर सिंगधोनी आईपियल 2024 में इस खिलारी को कैप्टन बनाते हुए नजर आने वाले है ऐसे में आखिरकार वो कौन से खिला रही है जो IPL 2024 में कप्तानी करते हुए नजर आने वाले हैं सब कुछ बताने वाले है आज की इस वीडियो में तो वीडियो को पूरा देखिएगा और अगर आप भी महिंदर सिंग धोनी को एक बेहतिरीन कप्तान मानते हैं तो वीडियो को दिल से लाइकर के चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि CSK से जूरी हर जानकारी आप लोगो को टाइम टाइम मिलते रहे तो चलिए आज की इस वीडियो को सुरू करते हैं दोस्तो आईपियल 2024 के महान कप्तान महिंदर सिंग धोनी आईपियल 2024 की कप्तानी रीतुराज गायकवार को सौप दिया है जो की आईपियल 2024 में कप्तानी करते हुए नजर आने वाले हैं जो बेहति बड़ा बदलाव है आईपियल के इतिहास में आपको ये बता दी के महिंदर सिंग धोनी यहाँ काम पहले भी कर चुके हैं जब उन्होंने अपनी कप्तानी रविन जरेजा को सौपी थी लेकिन उस समय चन्नई सूपर किंग का परदासन बेहादी खराब हो रहा था जिसके वज़ा से उनको कप्तानी फिर से करनी पड़ी जिसके कारें रविन जरेजा काफी ज़ादा नाराज भी हुए थे महिंदर सिंग धोनी से लेकिन दोस्तों ऐसे में यहाँ फाइनल हो गया है कि IPL 2024 के कप्तान रितुराज गायकवार ही रहने वाले हैं ऐसे में महिंदर सिंग धोनी भी इनको सपोर्ट करने वाले हैं ऐसे में दोस्तों यहाँ अंदाजा लगाया जा रहा है कि महिंदर सिंग धोनी IPL 2024 खेल कर सन्यास लेने वाले हैं ऐसे में दोस्तों इस IPL के बाद हमें महिंदर सिंग धोनी कभी भी किर्केट खेलते हुए नहीं दिखाई देने वाले हैं ऐसे में दोस्तों क्या आप इस IPL 2024 में चन्नाई सुपर किंग को सपोर्ट करने वाले हैं आप अपनी रहा नीचे कमेंट्स बॉक्स में जरूर लिखे और ऐसे ही चन्नाई सुपर किंग से जूरी अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें